Hello everyone, welcome to Buttercup food recipes. आज की रेसिपी बहुत ही मज़ेदार और ख़ास है। हमारी आज की रेसिपी का नाम है Ulta Pulta Vada पकोड़ा। तो शुरू करते हैं अमेजिंग और मज़ेदार सी रेसिपी बनाना। Ulta Pulta Vada पकोड़ा बनाने के लिए सबसे पहले मैंने एक मिक्सिंग बोल में एक कप बेसन ले लिया है। आप ज़्यादा क्वांटिटी भी ले सकते हैं। इसमें मैंने करीब एक टीस्पून नमक ऐड कर दिया है और एक टीस्पून हल्दी पाउडर ऐड कर दिया है। और अब हम इसके अंदर एक चम्मच ज़ीरा पाउडर ऐड कर देंगे, एक टीस्पून, और कुटी हुई लाल मिर्च ऐड कर दी है आधा टीस्पून, और एक टीस्पून हमने इसमें कश्मीरी लाल मिर्च का ऐड कर दिया है। आप कुटी हुई लाल मिर्च की जगह पर हरी मिर्च का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। अब यहाँ पर मैंने दो चुटकी के बराबर हींग ऐड कर दी है और अब हम आधा से एक टीस्पून आमचूर पाउडर ऐड कर देंगे खटास के लिए। और नेक्स्ट इंग्रेडिएंट जो हम इसके अंदर ऐड करेंगे वो है धनिया पाउडर। मैंने एक टीस्पून के करीब धनिया पाउडर ऐड किया है और एक बड़ा चम्मच मैंने कसूरी मेथी को हाथ से क्रश करके ऐड किया है और साथ ही में ऐड कर दिया है धनिया। अब हम थोड़ा-थोड़ा पानी मिलाकर इसका एक बैटर तैयार करेंगे। पानी एक साथ नहीं डालना है, थोड़ा-थोड़ा करके पानी ऐड करते जाएंगे और इस तरीके का घोल तैयार करेंगे। आप देख सकते हैं ये रिबन कंसिस्टेंसी का घोल रेडी हुआ है और ऐसा ही हमें चाहिए क्योंकि हमने इसको कोटिंग के तौर पर इस्तेमाल करना है। तो अब हम अगले स्टेप पर चलते हैं। यहाँ मैंने दो से तीन मीडियम साइज़ के आलू लिए हैं, इन्हें मैंने बॉईल करके मैश कर लिया है। और अब एक मीडियम साइज़ का प्याज जिसे हमने रफली डाइस कर लिया है, इसे हम इसके अंदर मिला देंगे। अब एक टीस्पून के करीब इसमें नमक ऐड कर देंगे और पौना से एक टीस्पून के करीब कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर ऐड कर दिया है। एक चौथाई चम्मच गरम मसाला डाला है और आधे से एक टीस्पून के करीब आमचूर पाउडर इसके अंदर ऐड कर दिया है। और अब आधा टीस्पून के करीब हमने इसमें धनिया पाउडर ऐड कर दिया है। और अब हम सभी ड्राई स्पाइसेस डालने के बाद आलू के साथ इन्हें अच्छे से मैश करके मिक्स कर लेंगे और एक स्टफिंग तैयार कर लेंगे। ये देखिए, आप देख सकते हैं अब हमारे आलू की जो स्टफिंग है वो तैयार हो गई है। अब चलते हैं अगले स्टेप की तरफ। यहाँ मैंने ब्रेड को इस तरीके से सेंटर में से इस तरीके का कोई भी एक वेसल या कटोरी आप कुछ भी ले सकते हैं, इस तरीके से राउंड शेप में कट कर लेना है। ये देखिए, अब हम बाकी और ब्रेड्स को भी इसी तरीके से राउंड शेप में कट कर लेंगे और इसके ऊपर हम इस तरीके से अब सॉस स्प्रेड करेंगे। टोमेटो केचप का इस्तेमाल किया है मैंने और एक राउंड पर हमने टोमेटो केचप स्प्रेड करी है और ब्रेड के दूसरे राउंड पर हम इसमें मेयोनीज़ की स्प्रेडिंग कर रहे हैं। बहुत ही मज़ेदार और यमी Ulta Pulta Vada तैयार होने वाला है। अब हम नेक्स्ट स्टेप में चीज़ स्लाइस को छोटे-छोटे टुकड़ों में इस तरीके से कट कर कर सेंटर में प्लेस कर देंगे।
ये देखिए, आप देख सकते हैं। और अब इसके ऊपर मेयोनीज वाले ब्रेड के जो सर्कल है उसको हमने लगा कर रख दिया है और बाकी सारे भी इस तरीके से तैयार कर लिए हैं। अब हमने जो पोटैटो की स्टफिंग तैयार करके रखी है उसे हम बाहर की तरफ से इस तरीके से स्प्रेड कर देंगे अच्छे से, पूरे पे अच्छे से स्प्रेड करना है। देखिए, आप देख सकते हैं इवनली स्प्रेड किया है मैंने, बढ़िया से प्रेस करके स्प्रेड करेंगे ताकि आउटर साइड से इस तरीके से लगाए हुए आलू की स्टफिंग फॉल आउट ना हो। ये देखिए, दोनों साइड पर हम अच्छे से इवनली स्प्रेड करते जाएंगे, हल्का हल्का प्रेस करते जाएंगे साइड से और सेंटर से। और अब हमने जो बेसन का बैटर तैयार किया है उसमें इसे दोनों तरफ से इस तरीके से डिप करके बढ़िया से कोट कर लेंगे। और तब तक इधर हमने एक पैन में किचन ऑयल लेकर उसे मीडियम फ्लेम पर गरम कर लिया है और इस तरीके से अब हम अपने Ulta Pulta Vada को इसके अंदर प्लेस कर देंगे। फ्लेम को हम मीडियम रखेंगे, ज़्यादा हाई फ्लेम नहीं करेंगे क्योंकि बाहर से जो बेसन की परत है वो बहुत जल्दी ब्राउन हो जाएगी और अंदर से चीज़ उतनी अच्छे से मेल्ट नहीं हो पाएगा। तो यहाँ पर अब आप देख सकते हैं मैंने इसके अंदर Ulta Pulta Vada को प्लेस कर दिया है। और अब हम इस तरीके से इन्हें शैलो फ्राई कर लेंगे और ऊपर वाली साइड से इस तरीके से किसी भी कड़छी की हेल्प से आप ऊपर से ऑयल डालते जाएं इनके ऊपर, क्योंकि ये हैवी हैं। अपोजिट साइड तक हीट आने में टाइम लग जाता है, इसलिए हम ऊपर से ऑयल पोर करते जाएंगे जैसे कि हम bread pakora में करते हैं। और अब यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने फ्लिप कर दिया है, बहुत ही प्यारा से गोल्डन पैचेस आ चुके हैं। अब हम दूसरी साइड से भी इन्हें सेक लेंगे और बाकी का जो वड़ा हमने बना रखा है उसको भी हम इसके अंदर अब हम शैलो फ्राई कर लेंगे। आप चाहें तो डीप फ्राई भी कर सकते हैं, बट टिक्की टाइप बनाने के लिए आप इसको शैलो फ्राई ही करें। अब हम इसके ऊपर भी ऑयल पोर करके इसको फ्लिप करेंगे। बहुत ही प्यारे से गोल्डन पैचेस आ चुके हैं, आप देख सकते हैं। और अब आप देख सकते हैं कि हमारा Ulta Pulta Vada पकोड़ा तैयार हो गया है। और आप देख सकते हैं इस तरीके से साइड से भी हम अच्छे से कुक करेंगे। ये देखिए, थोड़ी थोड़ी देर तक हम साइड से भी होल्ड रखेंगे। ये देखिए, और अब हम इनको बाहर निकाल लेंगे। बहुत ही शानदार बने हैं। अब मैं आपको इन्हें कट करके दिखाती हूँ। ये देखिए, बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट और बहुत ही ज़्यादा मज़ेदार Ulta Pulta Vada पकोड़ा तैयार है। ज़रूर ट्राई कीजिए, बहुत ही अमेजिंग सी रेसिपी है, न्यू रेसिपी है, बनाकर ज़रूर देखिए, आपको बहुत पसंद आने वाली है। बहुत ही सॉफ्ट और मज़ेदार लगते हैं। इन्हें आप सुबह का नाश्ता हो या फिर दोपहर की चाय, इन्हें बनाइए और चाय के साथ एंजॉय कीजिए, आपको बहुत ही पसंद आएंगे। कमेंट सेक्शन में रेसिपी पर रिव्यूज़ ज़रूर दीजिएगा, आपको कैसी लगी रेसिपी। और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और बेल आइकन को ज़रूर दबाइए ताकि अगली वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक जल्दी से जल्दी पहुंच सके।